नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। आज हम लोग जिक्र करेंगे राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बारे में। उन्होंने एक बयान दिया है कि वो CM हैं और रहेंगे। तो सवाल यह है कि आखिर उन्होंने ऐसा क्यों कहा, इस पे बातचीत करेंगे। साथ ही साथ राजस्थान में उपचुनाव होने वाले हैं, तो तमाम रणनीतियां बनाई तो जा रही हैं, प्लान बनाए जा रहे हैं, लेकिन सचिन पायलट के वोट को और उनके साथ ही साथ सचिन पायलट को दरकिनार किया जा रहा है। तो सवाल यह है कि आखिर, आखिर सचिन पायलट को इस तरह से दरकिनार और नज़रअंदाज करने का मकसद क्या हो सकता है? इन तमाम सवालों पर जिक्र करेंगे। अनुजा हमारे साथ है। अनुजा, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और सबसे पहला सवाल यही है कि Punjab में जो कुछ हुआ बाकी राज्यों पे उसका फर्क देखने को हम सबको मिला था, चाहे वो छत्तीसगढ़ हो या राजस्थान। लेकिन अशोक गहलोत का आज इस तरह का बयान आना कि वो CM है और CM ही रहेंगे, उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि मैं ही CM रहूंगा, इसको किस तरह से देख रही हैं?
देखिए, Punjab कांग्रेस में जब से सियासी बवाल मचा हुआ है, captain अमरिंदर का इस्तीफा हुआ, उसके बाद चन्नी नए मुख्यमंत्री बने, उसी वक्त से लगातार अशोक गहलोत जो हैं वो कहीं ना कहीं डरे हुए महसूस कर रहे हैं और लगातार देख रहे हैं कि उनकी सक्रियता भी अब बढ़ती हुई जा रही है। जब captain का इस्तीफा हुआ उस वक्त भी उन्होंने अपने बयान जारी किए थे। इससे पहले अशोक गहलोत जो है वो अपने बीमारी का हवाला देके घर से बाहर नहीं निकलते थे और ये कहते थे कि डॉक्टरों की सलाह है कि वो घर पर ही रहें। और अब देखा जा रहा है कि अशोक गहलोत लगातार दौरे की तैयारी कर रहे हैं, अब वो दौरे पे जाने के लिए भी रेडी हो गए हैं। तो कहीं ना कहीं इस चीज़ को समझना होगा कि अशोक गहलोत अंदर ही अंदर डरे हुए हैं और अपनी सक्रियता अब वो बढ़ाते हुए जा रहे हैं और इसी वजह से अब उनका ये बयान आया है कि वो राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं और मुख्यमंत्री बने रहेंगे।
लेकिन अब सवाल ये है अनुजा, मैं सचिन पायलट और उपचुनाव का जिक्र करूं उससे पहले एक सवाल ले लूं। जैसा उनके हेल्थ को लेकर जो है तबीयत को लेकर आपने जिक्र किया है, तो वो सवाल ये आया कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और अशोक गहलोत में भी तनातनी हुई है, खींचातान हुआ है, और सिर्फ इसी बात को लेकर शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि अब जो है जिस तरह से उनकी तबीयत खराब रहती है, हालात ठीक नहीं, हेल्थ ठीक नहीं रहते, तो वो उन्होंने कहा कि अब आप बूढ़े हो गए हैं, आपको CM की रेस छोड़ देना चाहिए। तो उस पर अशोक गहलोत ने कहा कि अगर आपके आप में दम है तो आइए चैलेंज लगा लीजिए कि कौन बेहतर मुख्यमंत्री है और कौन इस रेस में अभी रह सकता है। आपको क्या लगता है शिवराज के इस बयान पे?
देखिए, ये कह सकते हैं कि अशोक गहलोत की तबीयत ज़रूर ख़राब रहती है, लेकिन वो नहीं चाहेंगे कि मुख्यमंत्री का पद वो किसी और को दे। इसी वजह से लगातार जो है वो ऐसे बयान भी दे रहे हैं और शिवराज के बयान पर भी वो ऐसा कहते हुए नजर आए। लेकिन अगर राजस्थान politics को समझा जाए तो ये ज़रूर कह सकते हैं कि सचिन पायलट जो है वो लगातार जब कोरोना का वक्त था उसके बाद भी बहुत साइलेंटली वो अपनी एक नई टीम तैयार करते हुए नजर आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये ज़रूर देखा जा सकता है कि अशोक गहलोत अभी मुख्यमंत्री तो हैं, लेकिन सचिन पायलट जो हैं वो मुख्यमंत्री की कुर्सी तक पहुंचने के लिए अपनी रणनीति बना रहे हैं, कई विधायकों का समर्थन प्राप्त कर रहे हैं।
लेकिन अब सवाल ये है अनुजा कि जिस तरह से ठीक है वो अभी CM है और रहेंगे, ये उनका बयान है, लेकिन उपचुनाव है तो ऐसे वक्त में तमाम नेता कार्यकर्ता मिलजुल कर काम करें तो ज़्यादा बेटर होता है। लेकिन इसमें सिर्फ कांग्रेस के अध्यक्ष के साथ रणनीति बनाना, प्लान बनाना और सचिन पायलट को जो बहुत बड़ा चेहरा है उसको आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते, तो अशोक गहलोत का नज़रअंदाज करना ये किस बात की ओर इशारा कर रहा है?
देखिए, जब से Punjab में captain का इस्तीफा हुआ है उसके बाद से लगातार राजस्थान कांग्रेस के जो खबरें हैं वो बहुत तुल पकड़ता जा रहा है। इस बीच अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच में जो खींचतान है उसको लेकर बातें भी बन रही हैं। लेकिन ये समझना होगा कि सचिन पायलट को काफ़ी <coughs> समय से पार्टी में इग्नोर किया जा रहा है, क्योंकि लगातार वो पार्टी में अच्छे पद की मांग कर रहे हैं, अपने विधायकों के लिए भी पद की मांग कर रहे हैं, लेकिन उनकी बातों को अभी तक नहीं सुना गया है। तो ये कह सकते हैं कि यही सारी चीज़ें Punjab में भी थी और अब देख सकते हैं कि उसका नतीजा क्या हुआ है। तो इसी वजह से कहीं ना कहीं राजस्थान में भी अब ये सारी चीज़ें जो है वो फिर से Punjab की तरह ही शुरू होती दिख रही है।
शुरू होते हुए दिख रही है। क्या यही वजह तो नहीं है अनुजा कि आज छत्तीसगढ़ के 40 विधायक दिल्ली आए हुए थे, कल वो मुलाकात करना चाह रहे थे, बातचीत करना चाह रहे थे आला कमान से, तो भूपेश बघेल के लिए भी जो है परेशानियां बढ़ गई थी। तो क्या आपको लगता है कि चुनाव से पहले सचिन पायलट ऐसा कोई खेल खेल देंगे जिससे वो CM बन सकते हैं, जो जिस चीज को लेकर अटकलें बढ़ रही हैं?
देखिए, सचिन पायलट की बात करें तो सचिन पायलट जो है वो लगातार विधायकों का समर्थन उनको मिलता जा रहा है और इस बीच ये देखा जा सकता है कि वो अपनी नई रणनीति बना रहे हैं और उनकी रणनीति में ये चीज़ सबसे ज़्यादा अहम है कि वो अब चाहते हैं कि उनकी एक नई टीम खड़ी हो जिसमें उन्हें कई विधायकों का समर्थन मिले और उसी की बदौलत जो है वो आगे की रणनीति और बनाएंगे और वो चीज़ मुझे लगता है कि बहुत जल्द देखने को भी मिलेगा।
बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं। एक आखिरी सवाल अनुजा आपसे जानने की कोशिश करता हूँ। बाखूबी आप राजस्थान की राजनीति को जान रहे हैं, नेताओं की ताकत को बाखूबी आप परख रहे हैं, तो ऐसे में सवाल ये है कि अगर अशोक गहलोत के गुट की तरफ अगर हम लोग ध्यान दें और सचिन पायलट के गुट की ओर ध्यान दें, तो आपको क्या लगता है कि दोनों गुट में किसके गुट में ज़्यादा दम है, खम है और कौन किस पे भारी पड़ सकता है अगर ऐसे हालात बनते हैं जैसे आपने देखा कि मध्य प्रदेश और खास करके Punjab में पड़े, तो ऐसे वक्त में किसके गुट में कितना ताकत है?
देखिए, अब अशोक गहलोत को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है, क्योंकि काफ़ी वरिष्ठ नेता हैं, उनके पास बहुत लंबा अनुभव है और उन्हें भी ऐसे विधायकों का समर्थन प्राप्त है जो काफ़ी भरोसेमंद है। और इधर जो सचिन पायलट अपने गुट तैयार कर रहे हैं, इसमें कई विधायक जो हैं काफ़ी नए हैं और इन्हें अभी पार्टी में अहम पद भी नहीं मिला है।
बिल्कुल।
लेकिन अशोक गहलोत के जो भी विधायकों का समर्थन उन्हें प्राप्त है वो काफ़ी वरिष्ठ भी हैं और काफ़ी पावरफुल भी हैं। तो इस चीज़ में अगर अभी बात की जाए तो दोनों बराबर ही चल रहा है, लेकिन ये ज़रूर कह सकते हैं कि Punjab में जो चीज़ें देखने को मिली वो चीज़ें अब राजस्थान में भी देखने को मिल सकती हैं।
मिल सकती है, यही इसी बात को लेकर तमाम नेताओं में फिक्र है कि कब क्या हो जाए कोई नहीं जानता। लेकिन एक सवाल और छोटा सा है अनुजा, और वो ये कि सचिन आपने जैसा कहा उससे सवाल है मेरा कि सचिन पायलट के पास कोई भी जो है पद नहीं है, जिसकी वजह से, यही वजह तो नहीं है कि जिसकी वजह से वो लगातार प्रियंका गांधी, राहुल गांधी से मुलाकात कर रहे हैं, दिल्ली आ रहे हैं, उसके उनके साथ बैठक कर रहे हैं, तो क्या वो किसी पद की ही तलाश में है? यही वजह तो नहीं है कि उनकी बेचैनियां दिख रही हैं साफ?
देखिए, पद की तलाश तो वो बहुत समय से कर रहे हैं, लेकिन उनकी बातों को पहले नहीं सुना जा रहा था, क्योंकि इससे पहले जब वो दिल्ली गए थे कुछ महीनों पहले तो वो rahul ghandhi से मिलने गए थे, प्रियंका गांधी से मिलने गए थे, लेकिन उस वक्त उनकी मुलाकात राहुल और प्रियंका से नहीं हो सकी थी।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन अब जो चीजें सामने आ रही वो एकदम उलट है।
हम्म हम्म।
अब खुद राहुल और प्रियंका जो है वो सचिन पायलट से मिलना चाहते हैं और अब तक जो है कई बार की बैठकें भी हो चुकी हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये चीज कह सकते हैं कि अब राहुल और प्रियंका जो है वो सचिन पायलट को पार्टी में जरूर कोई अहम पद दे सकते हैं, क्योंकि पहले जिन्हें इग्नोर किया जा रहा था अब उनकी बातों को सुना जा रहा है।
बिल्कुल। हम्म।
तो कहीं ना कहीं इससे ये अंदाजा जरूर लगाया जा सकता है कि राजस्थान में ही भी Punjab की तरह कुछ देखने को मिलेगा।
देखने को मिलेगा और इसी बात का जो है लोगों को इंतज़ार भी है। लेकिन कांग्रेस के खेमे से ये अच्छी खबर नहीं है कि अगर किसी का इस्तीफा या उलटफेर होता है तो कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी कमज़ोर दिखेगी। लेकिन इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि राजस्थान और पश्चिम माफ़ कीजिए छत्तीसगढ़ में कुछ भी होता है वो तो एक अलग बात है, आ, आ, बात की बात है। लेकिन Punjab में जो भी कुछ हुआ है तो कांग्रेस के नेता कह रहे हैं कि जो भी उलटफेर हुआ है, चाहे जिसका भी इस्तीफा हुआ है, इससे कांग्रेस पार्टी को फ़ायदा ही मिलेगा, नुकसान नहीं होगा। अब देखना होगा कि आने वाले वक्त में होता क्या है। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहें SPN9NEWS। नमस्कार।